नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं पठना में 26 जनवरी को बदला रहेगा ट्रेफिक रूट आम लोगों के लिए बंद रहेगी ये सड़के पटना के गांधी मैदान में 26 जनवरी को आयोजित गंतंतर दिवस समारों को लेकर कई सड़के आम लोगों के लिए बंद रहेंगी गंतंतर दिवस पर 26 जनवरी को गांधी मैदान में राजपाल 9 बजे जंडों तोलन करेंगे इसको लेकर ट्रैफिक फ्लान जारी किया गया है आज ही आप जान लिजिए पटना का ट्रैफिक उस दिन फ्रेजर रोड की पस्चीमी लेंड डाक बंगला चुराहे से गांधी मैदान तक सुबह 7 बजे से कायरकरम समाप्त होने तक आम लोगों के लिए बंद रहेंगी यह लें राजपाल, मुखमंत्री और मुखमंत्री के कारकेड, उनके परिवार के वाहनों और अतिविशिष्ट अतिथियों के लिए रिजर्व रहेंगी वही न्यू डाक बंगला रोड से एसपी वर्मा रोड में वाहन परिचालन पर रोक रहेंगी पठना जंक्सन फ्लाइवर से राम गुलाम चौक की और भी वाहन नहीं जाएंगे कोतवाली टी से पुलिस लाइन तक पूरव की और जाने वाले सभी मार्ग कायत करम के समापन तक बंद रहेंगे देशरत्न मार्ग से डाकवंगला चुराहा और फ्रेजर रोड में डाकवंगला चुराहे से जेपी गुलंबर और चिल्टन पार्क से कारगिल चौक तक वाहनों की पार्किंग नहीं होगी बिहार में ड्राइविंग लाइसंस बनाने के नियमों में किया गया बदलाव जानिये पूरी डीटेल बिहार में ड्राइविंग लाइसंस बनवाने के नियम में बदलाव कर दिया गया है आये दिन हो रही सड़क दुरगटनाओं को देखते हुए परिवहन विभाग ने इन बदलाओं को अमल में लाने के लिए निर्देश दिया है बता दे कि जीस जीले में learning license बनाया गया है वहीं से इस्थाई license भी बनेगा वहाँ चालक अब दूसरे जीले से इस्थाई license बनाने का option खत्म कर दिया गया है इस मामले में परिवहन विभाग ने बिहार के सभी जीलों के जीला परिवहन अधिकारी को लेटर लिखकर सौप्टरवेर में आवश्यक विवस्ता कराने का निर्देश दिया है बता दे कि अब तक कोई भी लर्निंग लाइसेंस कहीं से भी स्थाई license बनाने का option था इस वज़ह से जीलो ऑटोमेटिक डाइविंग टेस्ट अनिवार्ज है वहाँ से लर्निंग लाइसेंस बनाकर दूसरे जीलो में जाकर मिना टेस्ट दिये इस्थाई लाइसेंस बना लेते थे इससे वहाँ चालक गारी चलाना नहीं सिखते थे और दुरगटना ग्रस्त हो जाते थे परिवान विभांगने ठीक से नहीं सिखने की वज़ा से हादसे होने की बात कही थी आपको बता दे कि पटना बे 3 जनवरी से 15 जनवरी तक online apply का option सहीद online test का भी slot book नहीं हो रहा था license फेल हो रहा था उन्होंने दूसरों जीलों में जाकर स्थाई license के लिए आवेदन कर दिया है स्थाई license के लिए 2300 रुपईये का चालान काटना पड़ता है अलग से slot book करने का 50 रुपईये देने पड़ते हैं अब इससे हजारों आवेदकों का license फर्स सकता है BSEB ने चात्रों को दी बड़ी राहत अब जूते मोजे पहन कर दे सकेंगे परिक्षा बिहार में इंटर की परिक्षा एक फर्वरी से सुरू होने वाली है इससे पहले बिहार विद्दाले परिक्षा समीती ने चात्रों को बड़ी राहत दी है अब चात्र जूता मोजा पहनकर परिक्षा दे सकेंगे बिहार भी दाले परिक्षा समीती ने इस सम्मन्द में नोटीस जारी किया है सीतलहर को देखते वे यहाँ फैसला लिया गया है कि अब चात्र जूता मोजा पहनकर परिक्षा दे सकेंगे सिर्फ चपल पहनकर परिक्षा भवन में जाने की अनुमती थी एक फरवरी से 14 फरवरी तक इंटर की परिक्षा होने वाली है जिसमें 13 लाग से अधिक परिक्षार्थी सामिल होंगे इंटर की परिक्षा दो सिप्टों में होगी सुबा साढ़े 9 बजे से दोपहर 12 बज के 45 तक पहले सिप्ट और दोपहर 1 पैटालिस से 5 बजे तक दूसरे सिप्ट में इंटर की परिक्षा होगी परिक्षा केंदर पर जाज के बाद ही चात्र चात्राओं को परिक्षा भवन में जाने दिया जाएगा आज जारी होगा 85% MBBS सीटों पर नमांकन के लिए मेरिट लिस्ट जाने कब से सुरू होगी एडमिसन प्रक्रिया बिहार संजुक प्रवेश प्रतियोगता परिक्षा पार्शत सुमवार को राज के मेडिकल कॉलेजों के 85% सीटों पर एडमिसन के लिए मेरिट लिस्ट जारी करेगा मेरिट लिस्ट के बाद ही एडमिसन प्रक्रिया सुरू हो जाएगी इससे पहले रविवार तक स्टुडेंट्स ने रेजिस्टेशन फॉर्म में सुधार किया इसी आवेदन के तहत BCECEB मेरिट लिस्ट तयार करने में जुटा है मेरिट लिस्ट जारी करने के बाद मेरिकल कॉलेजों में एडमिसन प्रक्रिया सुरू हो जाएगी इस बार सरकारी मेरिकल कॉलेजों में 1151 सीटों पर एडमिसन होगा वहीं प्राइवेट मेरिकल कॉलेजों में 900 सीटों पर एडमिसन होना है Students bceceboard.bhar.gov.in पर जाकर merit list देख सकते हैं RRB NTPC परिच्छा के रिजल्ट से नाराज अभ्यार्थियों का पटना और आरा के इस्टेशनों पर प्रदर्शन ट्रेन सेवा बाधित RRB NTPC के रिजल्ट घोसित होने के बाद अभ्यार्थि आखोसित है रिजल्ट में धांदली का आरोब लगाकर अभ्यार्थि पड़ी तदाद में पटना और आरा के रेलवे ट्रेक पर जमे हुए रहे पटना के राजेंद्र नगर टर्मिनल पर अभ्यार्थियों ने धरना दिया था वही आरा स्टेशन पर भी भ्यार्थि जम गए नाराज भ्यार्थियों को रेल वा पुलिस प्रसासन के दवारा लगातार समधार जा रहा था लेकिन भ्यार्थि अपनी मांग को लेकर जमे हुए रहे तरसल यहां मामला बीते सोमवार का है राजेंद्र नगर टर्मिनल पर सोमवार को आरारबी एंटिपीची के चात्रों ने 6 गंटे तक ट्रैक जाम कर हंगामा किया चात्रों के हंगामे से राजेंदर नगर टर्मिनल से खुलने वाली तीजस, राजधानी, संपुर्ण क्रांती, दिल्ली के लिए रवाना नहीं हो सकी, ट्रेन के खुलने का टाइम बढ़ाया गया, वहीं ट्रैक पर चात्रों के हंगामे से दोनों दिशा की ओर से आने वाले दरजनो ट्रेन जहां तहां स्टेशनों पर खड़ी रही बिहार में 26 जनवरी को ठंड फिर लेगी करवट आज बारिस वा कोहरे से बदलेगा मौसम के मिजाज बिहार के अधिकतर इलाकों में मंगलवार को सामान से मंदम बारिस के आसार है 26 जनवरी के बाद प्रदेश में एक बार फिर ठंड करवट लेगी राज के दक्षिनी हिस्से में कोहरा वग पूरे बिहार में कडाके के ठंड का पुरवानुमान जारी किया गया है दरसल 26 जनव दक्षिन पस्चिम, दक्षिन मजद और दक्षिन पूर बिहार में सामान से मंधम बारिस के आसार लगातार बने हुए है पटना में चला सगन वाहन जाज अभियान, हुंड़ाई कार से 10 काटन सराब बरामत, नसे में दोत बाइक सवार भी गिरपतार, गंतंतर दिवस को ल बरामत किया है, पुलीस ने एक हुंड़ाई कार से 10 काटन सराब बरामत किया, तो वहीं नसे में दोत बाइक सवार को भी गिरपतार किया गया, बाइक सवार के पास हाफ लिटर देशी सराब बरामत किया गया है, पटना के SSP, मानावजित सिंग धिलो की निर्देश पर कई इलाकों में आज देर साम जगा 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 गाडियों को रोका गया और जांच की गई, पटना के SSP, में गाडियों की चेकिंग के दोरान, द्वारिका मंदिर के पास एक हुंड़ाई कार खड़ी मिली, कार के अंदर कोई भी मौजूद नहीं था, जब कार को पुलीस ने के कार में मिली सराब को पटना में सप्लाई करने की योजना थी, आपकी रसोई तक पहुंचेगा अब जीवी का दीदी का हल्दी पावडर, इन उत्पादों को बाजार में लाने की बन रही है योजना, जी हाँ, अब लोगों के किचन तक जीवी का दीदी के हल्दी पहु के परिस्तरम का परिणाम है कि उनके पहले उत्पादन का प्रमोशन किया जा रहा है। उन्होंने दिदियों का होसला अफजाई करते हुए काया कि जिला प्रसासन के साथ साथ सरकार का सारा विभाग आपके सायोग में हमेशा तत्पर है जिला क्रिसी पतादिकारी विकास कुमार ने काया कि जिवीका दिदियों के संघर्स की कहानिया सर्वविदित है जिवीका दिडियो ने छोटे-छोटे प्रयासों से बेहतर परिणाम दिया है बिहार में धडले से इस्तिमाल हो रहा है होम टेस्टिंग कीट जांच रिपोर्ट को लेकर स्वास्थ विभाग का बड़ा बयान बिहार में कुरोना के मामले तीजी से बढ़े तो कोविट टेस्ट में भी सरकार ने रफ्तार तेज कर दी कुरोना की तीसरी लहर के दोरान बिहार में लोग होम टेस्टिंग कीट का भी इस्तिमाल काफी अधिक कर रहे हैं इस कीट को लेकर स्वास्थ विभाग के अपर मुईक सचीव प्रत्य अम्रीत ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने इस कीट से जांच के बाद रिपोर्ट की कानूनी वैदता को लेकर सरकार का पक्ष रखा है स्वास्थ विभाग की ओर से आयूजित वर्चूल प्रेस कॉन्फरेंस में अपर मुईक सचीव ने बताया कि कुरोना जांच के लिए तैयार किये गए होम टेस्टिंग कीट को ICMR ने एप्रूब किया है इससे कोई भी व्यक्ति अपनी जांच कर सकता है बिहार के मिडिल इसकूल भावन में परजी B.A. संक्स्तान चलाने के मामले पर सुनवाई करते हुए राज सरकार को 48 घंटे में कारवाई कर रिपोर्ट प्रस्तुत करने का आदेश दिया है विद्दा देवी की जनहित याजिका पर चीप जस्टिस संजे करोल की खंड़पीट ने सुनवाई की है इस जनहित याजिका पर सुनवाई करते हुए कोट ने B.A. अंबेट कर बिसविद्दाले से जवाब तलब करते हुए बताने को कहा है कि ऐसे मामले में इस B.A. कॉलेज को कैसे माननता दे दी गई इस मामले की पिछली सुनवाई में हाई कोट ने इडवोकेट इती सुमन को अधिवक्ता आयुक्त नेक्त करते हुए इस तलका निरिक्चन कर कोट को वास्तो इस्तिती की जानकारी देने का अनुरोद किया था जिसके बाद इडवोकेट इती सुमन ने कोट को रिपोर्ट पेस करते हुए बताया कि उक्त गाउं में कोई इंजिनियर उपेंदर सर्मा टीचर्स ट्रेनिंग कॉलिज का कोई भवन नहीं है इस्थानिय ग्रामीनों ने इस नाम के किसी संगस्था के होने के बारे में अनविगिता जताई है इस गाउं में केवल एक मिडील इसकूल ही चलता है आज के सुर्क्यों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ इसाथ वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, कमेट, सेयर करना ना भूले